हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो आज चानल प्रिति जानिक्स आज मैं एक स्वीट डिश बनाने जा रही हूँ जो कि मेरी दिदी को बहुत ही पसंद है और वो डिश है बनाना बंस याने के गुलगुले तो शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी बनाना बंस बनाने के लिए हमें चाहिए तीन बनाना मैंने पके हुए बनाना लिये है गेहू काटा दो कप आधा कप शक्कर किलाइचे पाउडर दो पिंच थोड़ा सा दूद और फ्राइ करने के लिए तेल सबसे पहले केले को हम मैश करके लेते हैं ये ये अच्छे सी स्मेश हो गये हैं अब इसमें आड ने करेंगे हाप कप शुगर अगर आप सुगर नहीं का सकते तो आप इसमें गुड भी एड कर सकते हो अब इसमें एड़ करेंगे दो पिंच इलाईची पाउडर अब इसमें मैं एड़ करूँगी थोड़ा सा नमक पाकी स्वीट डिश में नमक का स्वाद अच्छा लगता है अब इसमें मैं एड़ करूँगी दो कप गेहु का आटा अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूद मिलाएंगे जरूरत की हिसाब से हमें दूद आड़ करना है इसमें क्योंकि हमारा जो बैटर है थोड़ा सा ज्यादा गाड़ा होना चाहिए अब हमारा बैटर हो गया है रेडी तो हमें इसे 15 मिनिट के लिए सेट होने के लिए रखना है 15 मिनिट हो गए है तो हमें बंस को भी डिफ फ्राइ करके लिए ना है इसके लिए मैंने एक कडाई में तेल गर्म होने के लिए रखा है तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो आब बंस को इसमें एड़ कर लेंगे बंस को हमें गोल्डन ब्राउन करना है दोनों साइड से इससे हमें अच्छे से फ्राइ करके लेना है देखें कितने अच्छा कलर आया है बंस को तो अब हमें इसे प्लेट में निकाल लेना है तो हमारे बंस याने के गुल गुले हो गया है रेडी तो आप भी जरूर ट्राइ किजिए बनाना बंस see you in next video take care god bless